गवरोगोगाई जीने मनिपूर के नसले हिंसा इसके धेर सारे बात की आंकडे बताए मैं आपके माध्यम से स्री गवरोगोगाई को कहना चाहता हूँ और रेकोर्ड के आधार पर कहना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा धार्मिक और नसलियत दंगे किसी के सासन में हुए है तो स्री जवालाल नहरू इंदीरा गांधी और राजिव गांधी के समय में हुए अब मैं बताना चाहता हूँ अब मैं असम में 15 फरवरी से 27 मार्च 1983 साड़े साथ सो लोग मारे गए आंत्रप्रदेश 6 डिसंबर 1990 से 91 हाइदराबाद 143 लोग मारे गए उत्तरप्रदेश 13 अगस्त 1980 मुरादाबाद 2 ही दिन में 1000 लोग मारे गए माने वर उत्तरप्रदेश 18 मैं से जुलाई 23 1927 मेरट 187 लोग मारे गए उत्तरप्रदेश 7 से 31 डिसंबर अलीगड 112 लोग मारे गए माने वर गुजराच फरवरी अडार से जुलाई 31 उननीस सो पचासी 206 लोग मारे गए जारखंड 183 लोग सरसट में मारे गए माने वर पस्चिम बंगाल 16 मार्च 1964 राव केला कलकत्ता 1000 से अधीक लोग मारे गए बिहार जमसेदपूर 120 लोग मारे गए माने वर मैं यह इसलिए बताता हूँ मैं ऐसा मैं यही कहना चाहता हूँ सुने ना मैं यही कहना चाहता हूँ कि दंग तो सांती के अपिल में सहयोग दंकी से मानोगे ऐसा करोगे कि मैं पढ़ूगा तो सांती में सहयोग नहीं दोगे ऐसा कहना चाहते हैं सांती की अपिल और इसका कैलेंदे मैं तो रादनी की जवाब दे रहा हूँ आपका मानेवर मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि दंगे हर बार हुए मगर दंगो को हमने कभी पार्टी के साथ में जोड़ा हमने कभी दंगो का जवाब देते हुए किसी गुरू मंत्री को नहीं रोका है हमने कभी सदन को बेन में नहीं लिया है हमने कभी 15-15 दिन तक सदन की कारेवाई को समाप नहीं किया है हमने करा है तो विपक्स में रहते हुए भी सांती की अपिल का समर्थन किया है सांती का सांता है अभी गवरो गोगाई जी कह रहे थे कि संस्थाओं को टार्निस किया जा इंस्टिटुशन तोड़े जा रहे हैं मैं आपके माध्यम से उनको कहना चाता हूँ इंदिरा गांदी जी प्रधान मंत्री थी सुब्रिम कोट के सबसे सिनियर जज हंसराज खन्ना क सुब्रिम कोट के चार जजों को बाईपास करकर स्री हंसराज खन्ना को जज बनाया गया और बाद में अपने मुकदमे में स्टेडी आगया मान्य अध्यक जी सिये जी को सरकारी कामकाज से दूर रखने का काम इंदिरा गांदी ने किया था यूपी एसी जैसी स्वायत तो लोक्तांत्रिक संस्था को इसके अधिकारों को छिनने का काम इंदिरा गांदी जी ने का बाईया आपको इस्तियास मालूम नहीं है मान्य वर मुझे मालूम है सांती की अपिल तके नहीं बैठेंगे क्योंकि उनको सांती नहीं करना है यह अभी वक आउट कर जाएंगे यह वक आउट कर जाएंगे इस उप्रियास सुले जी ने कहा कि हमने सरकार गिरा दी सुप्रिया जी सबसे पहली सरकार महाराष्ट में किसी ने गिराई तो श्रीमान सरद्पवार जी ने गिराई तो और वसंदादा पाटिल की सरकार गिरा कर भारतिया जनसंग का समर्थन लेकर वो मुख्यमंत भारतिया जनसंग का भारतिया जनता पाटी भी ने मानने वर मानने वर माने वर इनका जवाब सुन लिजे जोशी जी उसके कनवीनर थी मुख्यमंत रिकोंड बना सत्ता किस ने भोगी सत्ता का सुप किस ने प्राप्त दिया उसमें बातिया चल्टा बाति नहीं थी माने वर तरून गोगई जी ने चीन की बात निकाले माने वर मोदी जी तो एक अंतराष्ट्रिय बहुराष्ट्रिय मिटिंग में चीन के राष्ट्रा देख्सकों मिले थी इसमें कोई आपति नहीं है मगर मोदी जी ने हिंदी चीनी भाइबाय के नारे नहीं लगाये थे जिससे बासट जैसी हाड का करारी हाड का सामना करना पड़ा और स्री जवालाल नहरूजी तो इसी सदन में आकासवानी पर बोल गए थे बाई बाई आसाम ये तो हमारे सेना के जवानों ने आसाम ने को बचाया मानिवर और चिनने एक तरफा समयदान किया तब बचाया